Great wisdom channel में आपका स्वागत है। इस वीडियो में आप प्राकृतिक तरीके से अपनी स्मरण शक्ति को बढ़ाना सीखेंगे। इससे पहले मैं आपसे अनुरोध करूँगा कि कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक और शेयर करें ताकि हम आपके लिए और भी ज्ञानवर्धक वीडियो ला सकें।
कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करें ताकि हम आपके लिए और ज्ञानवर्धक वीडियो ला सकें।
How to increase memory power naturally, watch step by step. तो आइए एक एक करके चर्चा करें कि बिना किसी साइड इफ़ेक्ट के स्वाभाविक रूप से मेमोरी पावर कैसे बढ़ाई जाए। One eat less added sugar. बहुत अधिक चीनी खाने को कई स्वास्थ्य समस्याओं और पुरानी बीमारियों से जोड़ा गया है, जिसमें संज्ञानात्मक गिरावट भी शामिल है। शोध से पता चला है कि चीनी युक्त आहार से खराब याददाश्त और मस्तिष्क की मात्रा कम हो सकती है, विशेष रूप से मस्तिष्क के उस क्षेत्र में जो राष्ट्रीय स्वास्थ्य संस्थान के अनुसार अल्पकालिक स्मृति को संग्रहित करता है। चीनी को कम करने से न केवल आपकी याददाश्त में मदद मिलती है, बल्कि आपके समग्र स्वास्थ्य में भी सुधार होता है। Two, get fish oil supplement. मछली का तेल omega three fatty acid, eicosapentaenoic acid, EPA और डोकोसाहेक्सैनोइक एसिड डीएचए में समृद्ध है। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ़ हेल्थ के अनुसार ये वसा समग्र स्वास्थ्य के लिए महत्वपूर्ण है और हृदय रोग के जोखिम को कम करने, सूजन को कम करने, तनाव और चिंता को दूर करने और मानसिक गिरावट को धीमा करने के लिए दिखाया गया है। Three, adopt regular meditation. ध्यान का अभ्यास आपके स्वास्थ्य को कई तरह से सकारात्मक रूप से प्रभावित कर सकता है। यह आराम और सुखदायक है और तनाव और दर्द को कम करने, रक्तचाप को कम करने और यहाँ तक कि याददाश्त में सुधार करने के लिए पाया गया है। ध्यान मस्तिष्क में ग्रे पदार्थ को बढ़ाने के लिए दिखाया गया है। ग्रे मैटर में न्यूरॉन सेल बॉडी होते हैं। जैसे जैसे आपकी उम्र बढ़ती है, ग्रे मैटर कम होता जाता है, जो याददाश्त और अनुभूति को नकारात्मक रूप से प्रभावित करता है, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ़ हेल्थ ने कहा। Four, maintain a healthy weight. स्वस्थ शरीर के वज़न को बनाए रखना भलाई के लिए आवश्यक है और यह आपके शरीर और दिमाग को शीर्ष स्थिति में रखने के सर्वोत्तम तरीकों में से एक है। कई अध्ययनों ने मोटापे को संज्ञानात्मक गिरावट के जोखिम कारक के रूप में स्थापित किया है। दिलचस्प बात यह है कि मोटे होने से वास्तव में मस्तिष्क में स्मृति से जुड़े जीन में परिवर्तन हो सकता है, जो स्मृति को नकारात्मक रूप से प्रभावित करता है। मोटापा भी इंसुलिन प्रतिरोध और सूजन का कारण बन सकता है, जो दोनों मस्तिष्क को नकारात्मक रूप से प्रभावित कर सकते हैं। Five, get enough sleep which is mandatory.
शोध से पता चलता है कि यदि आप नींद से वंचित हैं, तो आपकी याददाश्त पर नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। उचित नींद की कमी काफ़ी समय से खराब याददाश्त से जुड़ी हुई है। स्मृति समेकन में नींद एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। एक ऐसी प्रक्रिया जिसमें अल्पकालिक यादें मज़बूत होती हैं और लंबे समय तक चलने वाली यादों में बदल जाती हैं। Six practice mindfulness. माइंडफुलनेस एक मानसिक स्थिति है जिसमें आप अपनी वर्तमान स्थिति पर ध्यान केंद्रित करते हैं, अपने परिवेश और भावनाओं के बारे में जागरूकता बनाए रखते हैं। ध्यान में माइंडफुलनेस का उपयोग किया जाता है, लेकिन दोनों एक ही नहीं है। ध्यान एक अधिक औपचारिक अभ्यास है, जबकि दिमागीपन एक मानसिक आदत है जिसे आप किसी भी स्थिति में उपयोग कर सकते हैं। अध्ययनों से पता चला है कि दिमागीपन तनाव को कम करने और एकाग्रता और याददाश्त में सुधार करने में प्रभावी है। दिमागीपन को उम्र से संबंधित संज्ञानात्मक गिरावट के कम जोखिम और मनोवैज्ञानिक कल्याण में समग्र सुधार से भी जोड़ा गया है। सेवन अवॉइड अल्कोहल बहुत अधिक मादक पेय पदार्थों का सेवन आपके स्वास्थ्य के लिए कई तरह से हानिकारक हो सकता है और आपकी याददाश्त पर नकारात्मक प्रभाव डाल सकता है। शराब मस्तिष्क पर न्यूरोटॉक्सिक प्रभाव प्रदर्शित करती है। द्विघातुमान पीने के बार बार एपिसोड हिप्पोकैम्पस को नुकसान पहुँचा सकते हैं। मस्तिष्क का एक हिस्सा जो स्मृति में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। द्विघातुमान पीने का एक पैटर्न है जो आपके रक्त में अल्कोहल के स्तर को 0.08 ग्राम प्रति मिलीलीटर या उससे अधिक तक बढ़ा देता है। अध्ययनों से पता चला है कि यह मस्तिष्क को बदल देता है और इसके परिणामस्वरूप स्मृति की कमी हो जाती है। एट ट्रेन योर ब्रेन दिमागी खेल खेलकर अपने संज्ञानात्मक कौशल का प्रयोग करना आपकी याददाश्त को बढ़ाने का एक मज़ेदार और प्रभावी तरीका है। Plate crossword, word recall game, Tetris और यहाँ तक कि मेमोरी ट्रेनिंग के लिए समर्पित मोबाइल ऐप भी मेमोरी को मज़बूत करने के बेहतरीन तरीके हैं। नाइन रिड्यूस रिफाइंड कार्ब बड़ी मात्रा में रिफाइंड कार्बोहाइड्रेट जैसे केक, अनाज, कुकीज, सफ़ेद चावल और सफ़ेद ब्रेड का सेवन आपकी याददाश्त के लिए हानिकारक हो सकता है। इन खाद्य पदार्थों में उच्च ग्लाइसेमिक इंडेक्स होता है, जिसका अर्थ है कि शरीर इन कार्बोहाइड्रेट को जल्दी से पचाता है, जिससे रक्त शर्करा के स्तर में वृद्धि होती है। राष्ट्रीय स्वास्थ्य संस्थान। Ten check your vitamin D level. National Institute of Health ने कहा कि विटामिन डी के निम्न स्तर को डिमेंशिया विकसित करने के अधिक जोखिम से भी जोड़ा गया है। विटामिन डी एक महत्वपूर्ण पोषक तत्व है जो शरीर में कई महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। विटामिन डी के निम्न स्तर को कई स्वास्थ्य समस्याओं से जोड़ा गया है, जिसमें संज्ञानात्मक कार्य में कमी भी शामिल है। Low vitamin D equal to low mood.
अपने विटामिन डी के स्तर को अनुकूलित करने के थ्री तरीके। बेहतर मूड को बढ़ावा देने के लिए विटामिन डी के स्तर को बढ़ावा देना दिखाया गया है और यह न्यूरोप्रोटेक्टिव प्रतीत होता है। स्वस्थ स्तर प्राप्त करने के लिए यहाँ थ्री सरल तरीके दिए गए हैं। सप्ताह में दो बार 15-20 मिनट सीधी धूप में अपने चेहरे, हाथ और पैरों को बिना सनस्क्रीन के धूप में रखें। विटामिन डी के अनुकूल खाद्य पदार्थ खाएँ जिनमें वसायुक्त मछली जैसे सैल्मन और टूना, मशरूम और अंडे की जर्दी शामिल है। विटामिन डी सप्लीमेंट लें। एक पूरक के साथ सनशाइन विटामिन का सेवन बढ़ाने से आपके स्तर को अनुकूलित करने में मदद मिल सकती है। 11. एक्सरसाइज मोर। व्यायाम समग्र शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य के लिए महत्वपूर्ण है। अनुसंधान ने माना है कि यह मस्तिष्क के लिए फायदेमंद है और बच्चों से लेकर बड़े वयस्कों तक सभी उम्र के लोगों में याददाश्त में सुधार करने में मदद कर सकता है। राष्ट्रीय स्वास्थ्य संस्थान के अनुसार सभी उम्र में नियमित मध्यम व्यायाम ने स्मृति सहित संज्ञानात्मक प्रदर्शन में सुधार किया। 12. Choose anti inflammatory foods. Jamun, fatty मछली, ब्रोकोली, एवोकैडो, हरी चाय, मिर्च, मशरूम, अंगूर, हल्दी, टमाटर जैसे विरोधी भड़काऊ खाद्य पदार्थों से भरपूर आहार का सेवन करने से आपकी याददाश्त में सुधार करने में मदद मिल सकती है। US National Library of Medicine का कहना है कि एंटीऑक्सीडेंट मुक्त कणों के कारण होने वाले ऑक्सीडेटिव तनाव को कम करके शरीर में सूजन को कम करने में मदद करते हैं। फलों, सब्जियों और चाय जैसे खाद्य पदार्थों में एंटीऑक्सीडेंट का सेवन कर सकते हैं। 13. यूज करक्यूमिन। करक्यूमिन एक शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट है और शरीर में शक्तिशाली विरोधी भड़काऊ प्रभाव डालता है। यह हल्दी की जड़ में उच्च सांद्रता में पाया जाने वाला एक यौगिक है और यह पॉलीफेनोल्स नामक यौगिकों की श्रेणी में से एक है। कुछ अध्ययनों में पाया गया कि करक्यूमिन मस्तिष्क में ऑक्सीडेटिव क्षति और सूजन को कम करता है और अमाइलॉइड सजीले टुकड़े की मात्रा को भी कम करता है। ये न्यूरॉन्स पर जमा होते हैं और कोशिका और ऊतक मृत्यु का कारण बनते हैं, जिससे US National Library of Medicine के अनुसार स्मृति हानि होती है। 14. Add cocoa to your diet. Cocoa रक्त वाहिकाओं और न्यूरॉन्स के विकास को प्रोत्साहित करने और स्मृति से जुड़े मस्तिष्क के कुछ हिस्सों में रक्त प्रवाह को बढ़ाने में मदद कर सकता है। कोको न केवल स्वादिष्ट है, बल्कि पौष्टिक भी है, जो फ्लेवोनॉइड्स नामक एंटीऑक्सीडेंट की एक शक्तिशाली खुराक प्रदान करता है। शोध के अनुसार यह सुझाव देता है कि एक तत्व में फ्लेवोनॉइड होता है जो मस्तिष्क के लिए विशेष रूप से फायदेमंद होता है। 15. Be smart, see your doctor regularly. याद रखें, मस्तिष्क एक अद्भुत अंग है, लेकिन इसे चरम प्रदर्शन प्राप्त करने में मदद करने के लिए आपको फैंसी टूल या सप्लीमेंट्स या उपकरण की आवश्यकता नहीं है। अपने मस्तिष्क को स्वाभाविक रूप से स्वस्थ और उच्च प्रदर्शन करने में मदद करने का सबसे बढ़िया तरीका नियमित रूप से अपने डॉक्टर को देखना है। स्वस्थ शरीर से ही स्वस्थ मन बनता है।
कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करें ताकि हम आपके लिए और ज्ञानवर्धक वीडियो ला सकें।